Hello and welcome to the Worldwide Post. दोस्तों, Iran के रिलेटेड बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। Iranian President Ebrahim Raisi और उनके foreign minister Hossein Amir-Abdollahian helicopter crash में मारे जा चुके हैं। ये स्टेट मीडिया ने मंडे को कंफर्म कर दिया है। रईसी जो अगस्त 2021 से Iran के President थे, एक हार्ड लाइनर और Supreme Leader Ayatullah Ali Khamenei के एलाई भी माने जाते हैं। उनको खामेनी के पॉसिबल सक्सेसर के तौर पर भी देखा जाता था। इतनी पावर ये रखते थे Iran में, यानी Iran के Supreme Leader के मरने के बाद यही Supreme Leader बनने वाले थे, लेकिन किस्मत में कुछ और ही लिखा था। President Raisi के साथ साथ उनके Foreign Minister और हेलीकॉप्टर में मौजूद सबके सब पैसेंजर्स और क्रू इस Crash में मारे गए हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये तस्वीर में मोहम्मद अली एले हाशिम जो Iran के Supreme Leader के रिप्रेजेंटेटिव थे, फिर Iran के President ebrahim Raisi खुद और ये उनके Foreign Minister Hossein Amir-Abdollahian और Iran के गवर्नर मालिक रहमती, ये सब की डेथ कंफर्म हो चुकी है। और जिस हेलीकॉप्टर में ये बैठे थे ना, ये हेलीकॉप्टर एक अमेरिकन मेड बेल 212 था जिसमें वो लोग ट्रैवल कर कर आ रहे थे। ये हेलीकॉप्टर नॉर्थ वेस्टर्न Iran के माउंटेन्स में गायब हो गया था। रईसी Iran के ईस्ट Azerbaijan प्रोविंस में ट्रैवल कर रहे थे। एक्चुअली देखो दोस्तों, ebrahim Raisi और इनके Foreign Minister Hossein Amir-Abdollahian Azerbaijan में डैम को इनॉग्रेट कर कर वापस लौट रहे थे और वापसी में ये इंसिडेंट हुआ है। स्टेट मीडिया के मुताबिक एक हार्ड लैंडिंग जॉफल नामी एरिया के नज़दीक हुआ है जो कम्प्लीटली फेल लैंडिंग थी और ये Azerbaijan के बॉर्डर के पास हुआ है। तेहरान जो Iran का कैपिटल है, इससे ये तकरीबन 600 किलोमीटर दूर है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह की हालत बन चुकी है, हेलीकॉप्टर का सिर्फ एक ही टुकड़ा बच पाया है। इरानियन अथॉरिटीज़ कह रही है कि कुछ बॉडीज इतनी बुरी तरह से जल गई है गाइस कि उनको पहचानना बेहद ज़्यादा मुश्किल है। और, और अभी तक साइट पर कौन-कौन है, किस किस की बॉडी से ये आइडेंटिफाई नहीं कर पाया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये लोग सब मिलकर तेहरान से Azerbaijan की तरफ जा रहे थे। किसे पता था कि रिटर्निंग में कुछ ऐसा इनके साथ हो जाएगा जो कभी नहीं हुआ। मौत एक ऐसी चीज़ है गाइस जो हर चीज़, हर ख्वाहिश, हर ईगो आपका ख़त्म कर देती है। इंसान कितना भी अपना पर मार ले, ऊंचे ऊंचे मुकामात तक पहुंच जाए, लेकिन अंत में ना उसको ज़मीन पर लौटना ही पड़ता है। तो मौत हमें यही सिखाती है कि एंड में ना आप अपना पैसा लेकर नहीं जाते हो, आप अपने कर्मा, आपके डीड्स लेकर जाते हो। अब देखो, ये तो कंफर्म है कि Iran के President और Foreign Minister मारे जा चुके हैं, लेकिन हाइपोथेटिकली स्पीकिंग के इसे एक Accident कहना या फिर एक Conspiracy यानी साजिश कहना, क्या कहना मुश्किल है गाइस। ये बहुत ही खतरनाक इंसिडेंट हुआ है। हम मानते हैं कि मौसम ख़राब था, लेकिन अगेन देखो, क्या हेलीकॉप्टर्स ख़राब मौसम में सर्वाइव नहीं कर पाते क्या? मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि देखो टोटल 3 हेलीकॉप्टर जा रहे थे। ऐसा ख़राब मौसम में 2 हेलीकॉप्टर की कंडीशन बहुत अच्छी थी, मसला ओके था 2 के साथ, लेकिन सिर्फ एक ही हेलीकॉप्टर के साथ ऐसा होना, वो भी जिसमें Iran के President, Iran के Foreign Minister और भी ज़्यादा हायर ऑफिशियल्स मौजूद थे, यहाँ पर कहीं सवाल खड़े करता है, क्योंकि जब एक head of state take off या लैंड करता है ना, यहाँ पर बहुत ही केयरफुली उस एयरक्राफ्ट को चेक किया जाता है, एक एक चीज़ ध्यान से देखा जाता है, चेक कर कर रिपोर्ट दिया जाता है, उसके बाद ही उस एयरक्राफ्ट को उड़ाया जाता है। और टेक ऑफ करने से पहले वेदर डिपार्टमेंट से कांटेक्ट भी होता है। तो क्या यहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं किया गया है, ये बड़े सवालात खड़े होते हैं। और मैं देख रहा था दोस्तों, ट्विटर जो एक्स बन चुका है, यहाँ पर मोसाद जो इसराइल की सीक्रेट इंटेलिजेंस एजेंसी है, एक्स पर बहुत ज़्यादा ट्रेंड कर रहा है। और इसकी टाइमिंग भी देखो कमाल की है। Azerbaijan और इसराइल के रिलेशंस बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। Azerbaijan जो एक मुस्लिम देश है, कई बार Iran और आर्मेनिया के खिलाफ इसराइल ने Azerbaijan को defence equipments, guns, weapon provide कर चुका है और दोनों की एम्बेसी आपको इन दोनों देश में भी देखने को मिलेंगी। तो आज Iran अपने रिलेशंस इंप्रूव कर रहा है, Iran रशिया और Azerbaijan के साथ मिलकर आईएनएसटी प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहा है, जिसके चलते Azerbaijan और Iran के बीच में ना एक बिलियन डॉलर की रेलवे लाइन बिछाई जा रही है। अभी काम चल रहा है, दोनों देशों के बीच डिप्लोमेटिक रिलेशंस इंप्रूव हो रहे हैं। और रिसेंटली Iran ने Azerbaijan में डैम भी इनॉग्रेट कर कर आ रहा था, तभी ये इंसिडेंट हुआ है। मतलब जिस ऑर्डर के साथ चीज़ें हो रही है ना, ऑटोमेटिकली कई सारे सवाल जो है उठ रहे हैं। एक्स पर लोगों ने सवाल उठाना शुरू किया है। और दोस्तों जिस तरह से Iran के President ebrahim Raisi और उनके Foreign Minister ने Iran की foreign policy को शेप किया है ना, ऐसा डेवलपमेंट Iran में अब तक हमें देखने को नहीं मिला था। इनके टेन्योर के टाइम Iran ने पहली बार डायरेक्टली इसराइल पर अटैक किया था। इनके टेन्योर के टाइम ही Iran ने ब्रिक्स जैसी स्ट्रॉन्ग ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया था। इनके टेन्योर के टाइम ही Iran सऊदी अरबिया के जो रिलेशन से बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हुए थे, यानी Iran और सऊदी अरबिया के बीच लड़ाई खत्म हो गई थी। इनके टेन्योर के टाइम ही Iran ने श्रीलंका में अपने प्रोजेक्ट्स को इनॉग्रेट किया था। ये पहले जैसा Iran नहीं रहा, Iran बहुत ज़्यादा बदल चुका है। और याद रखना दोस्तों, इनके टेन्योर के टाइम ही Iran और इंडिया ने चाबहार पोर्ट को एक नए फेस में लाया था। जिस तरह से ये लोग ने मिलकर डेवलपमेंट किया था ना, Iran को शेप किया था ना, ठीक ऐसे टाइम पर कुछ इस तरह से इनके साथ हो जाना कहीं सारे सवाल जो है रेस करता है। और दोस्तों ध्यान रखिए, यहाँ पर फेक न्यूज़ भी बहुत ज़्यादा फैलाई जा रही है, तो बचकर रहना। और लोग Iran में बहुत ज़्यादा प्रे कर रहे थे इनके लीडर्स के लिए, बहुत ज़्यादा रो रहे थे, लोग सड़कों पर निकल गए थे। तो हालत देखो Iran में बहुत ज़्यादा नाजुक बन चुकी है। और इससे पता चलता है कि Iran के लीडर्स को लोग कितना प्यार करते हैं, इनकी जनता कितना प्यार करती है। अगर Iran को कोई लेजिटिमेट प्रूफ मिलता है इसराइल के खिलाफ, कोई बड़ी बात नहीं है, मैं शॉक नहीं हूँगा गाइस। जिस तरह से Iran ने इसराइल को एम्बेसी का जवाब दिया है ना, ठीक उस तरह से Iran भी अपने लीडर्स का भी जवाब देगा। होशियार हो आप, समझ सकते हो मैं क्या कहना चाहता हूँ, समझदार हो आप। ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा। अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and I always say God bless you all.